हेलो फ्रेंड्स, आज के बाजार के बारे में चर्चा शुरू करें उससे पहले कल के अपने शेयर्स के बारे में बात करते हैं। ये जो शेयर है ये हमने जो है रिकमेंड किया था अपने अल्फा मेंबर्स को, और हमने आईपीओ में सब्सक्रिप्शन की बात की थी और उसके बाद कहा था कि लिस्टिंग पे भी ये शेयर अगर आपको मिले तो आपको ये लेना चाहिए। और अब देखिएगा इस शेयर के अंदर आज फिर 20% का सर्किट लगता हुआ नजर आया। क्या था इसके पीछे रैशनल, वो मैं चर्चा करूंगा आज जो है अगली वीडियो के अंदर, तो जुड़े रहिएगा। और अभी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए इस शेयर के साथ, क्या लॉन्ग टर्म के व्यूज़ हैं, वैल्यूएशंस किस तरीके की है, लोग वैल्यूएशंस के बारे में भी काफ़ी चर्चा कर रहे हैं, उन सभी पहलुओं पर जो है बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तो आज की जो है चर्चा हम शुरू करते हैं निफ्टी 50 के साथ। निफ्टी 50 जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इस हफ्ते सोमवार के दिन एक हैमरिंग हुई थी ऊपर से, बड़े ज़बरदस्त तरीके से सेलिंग हुई थी और उसके बाद जो है बाजार एक लो लगाता है और वहां से पुल बैक करता है। निफ्टी के साथ बैंक निफ्टी ने भी सिमिलर तरीके की रिएक्शंस दिए थे, लेकिन कल बैंक निफ्टी में पुल बैक था, आज निफ्टी में पुल बैक है। कुल मिलाकर आज एक्सपायरी थी और एक्सपायरी में सबसे खास बात यह थी कि आज का सारा दारोमदार था रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के बारे में। तो रिलायंस ने आज पूरे के पूरे इंडेक्स को मैनेज किया, अकेला 100 पॉइंट की तेजी खाली रिलायंस के दम पे हुई। तो आप ये समझ सकते हैं कि रिलायंस के दम पर आज निफ्टी को मैनेज किया गया और कुल मिलाकर जो रेजिस्टेंस है निफ्टी की 17,600 वहाँ तक जाने की भी कोशिश की, लेकिन वहाँ से करीबन 36 कदम दूर रह गए और बाज़ार जो है कुल मिलाकर शाम को नीचे से अच्छे रिकवर हुए। यानी कि जैसे ही 3 बजे तो जो है कोशिश पूरी थी कि अपने जो बुल्स हैं अपने ज़्यादा से ज़्यादा सौदों को खींचने की कोशिश करें। कल एक चर्चा जो है हमारी छूट गई थी और कल एक विशेष बात थी जो हमें लग रही थी कि शायद आज वो जो है कंक्लूड हो। कल HDFC bank के अंदर, कल ये जो पास्ट में चला गया उसके अंदर हमने कल 1.5 गुना वॉल्यूम देखे थे और एक ही झटके में बहुत बड़े वॉल्यूम्स के साथ काम करता हुआ नजर आया था। तो ऐसा हमें लग रहा था कि निफ्टी को पुल बैक करने के लिए शायद HDFC bank को भी आज खींचा जाए, लेकिन HDFC bank जो है खींचा भी, लेकिन बाद में जब रिलायंस से काम चल गया तो HDFC bank पर इतना जोर नहीं लगाया गया। यानी कि जो बुल्स थे वो भी शायद 17,500, 550 के आसपास ही जो है बाजार को सेटल करना चाहते थे और जो एल्गो की स्ट्रेटेजीज होती है उसके अनुरूप काम हुआ। मैंने परसों के सेशन में एक बात और बोली थी आपको कि देखिएगा ये बाजार को यहीं पर घुमा फिरा के सेटल करने की कोशिश करेंगे, और ऐसा मैंने तब बोला था जब मैं ऑप्शन चेन्स की जो है एनालिसिस आपके साथ कर रहा था, क्योंकि ऑप्शन चेन ये बता रही थी कि बड़े प्लेयर्स बाजार को किसी भी साइड पर ज़्यादा जो है प्रेशर नहीं डालना चाह रहे।
और उसका रीज़न ये था कि जब बाज़ार सोमवार को ऊपर से पटके गए तो ऑप्शंस के प्रीमियम अचानक बड़ी तेज़ी से बढ़ गए और विक्स में बहुत अच्छी तेज़ी हो गई। इसका मतलब बड़े प्लेयर्स के पास वो सही समय था जहाँ पर कि अनसर्टेनिटी छा जाए और ऑप्शंस के प्रीमियम बढ़ जाए, तो शायद उन्होंने वहाँ पर उन प्रीमियम्स को सेल किया और उसके बाद बाज़ार की जो गति है उसको कम कर दिया, यानी कि रेंज को जो है बना दिया और उसके अंदर सीमित कर दिया, जिससे कि उन्होंने जो ऑप्शंस के बड़े मोटे प्रीमियम खाए थे वो प्रीमियम जो है धीरे धीरे करके सेटल हो गए और ना तेज़ी वालों को बहुत बड़ा नुकसान हुआ ना मंदी वालों को। और कुल मिला के वो जो बाज़ार के उतार चढ़ाव के बीच में जो घबराहट, ग्रीड और फियर के बीच में जो नॉर्मल ट्रेडर्स ऑप्शंस खरीदते हैं, अंत में ऑप्शंस के जो बायर्स हैं उन्हीं को नुकसान हुआ, क्योंकि जहां से बाज़ार नीचे से रिकवर किए हैं, अगर वहां की भी अगर किसी ने कॉल खरीदी होगी तो अल्टीमेटली पैनिक के अंदर वो उस कॉल की कीमत काफ़ी अच्छी थी क्योंकि ऑप्शंस बड़े होते, तो जितना मूव किया है उससे के अंदर उसको 10-20% का ही प्रॉफिट हुआ होगा अगर इन द मनी खरीदी होगी तो। Out of the money call के अंदर कुछ बना नहीं अगर जो बाजार की वोलेटिलिटी के अंदर था। इसके अलावा पुट के प्रीमियम्स बहुत तेज़ी से बढ़ गए थे और पुट जो नीचे से बाजार रिकवर कर गया तो पुट के बायर को तो देखिएगा सबको ही नुकसान हुआ। तो कुल मिलाकर ऐसा रहा कि जो ऑप्शंस के जो सेलर्स थे उन्होंने ही प्रॉफिट कमाया। ऐसा लगता है कि जैसे बड़े प्लेयर्स ने जानबूझ के बाजार को ऊपर से काफ़ी तगड़े तरीके से गिराया कि ऑप्शंस के प्रीमियम बढ़े और ये जो एल्गोज के जो ट्रेड्स हैं वो काफ़ी तेज़ी से जो है काम करते हैं। तो कुल मिलाकर जो परसों हमने बात की थी और कल भी जब मैं ऑप्शन चेन एनालिसिस आपके साथ कर रहा था तो मैं कह रहा था कि कोई ऐसा ज़बरदस्त नहीं है कि कोई रोकने की कोशिश करे। हालांकि ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस थे, वहाँ पे कॉल राइटिंग हो रखी थी बैंक निफ्टी में, पुट और निफ्टी के अंदर भी मैंने आपसे जो चर्चा की थी वो सात सत्रह पाँच सौ सत्रह छः सौ, मैंने कहा था कि ऊपर की तरफ की नीचे की रेंज जो है सत्रह दो सौ के आसपास हमने चर्चा की थी और, और वर्स्ट केस से मैंने कहा था कि हो सकता है सत्रह हज़ार, लेकिन वहाँ की नौबत ही नहीं पड़ी। और कुल मिलाकर बाज़ार को जनरली सुबह जिस डायरेक्शन में खोला जाता है सुबह के दस पंद्रह मिनट, बाज़ार उसको रिवर्स करके जो है दूसरी साइड ले जाते हैं, यानी कि जो सुबह सुबह एक्टिव हो जाते हैं ट्रेड्स उनको रिवर्स जो ट्रेड किया जाता है। हालांकि मुझे ये आभास था कि आज का जो सेशन है वो वोलेटाइल हो सकता है क्योंकि दोनों साइड की ऑप्शंस के बीच में दायरा काफ़ी बड़ा था। वोलेटिलिटी आज हुई भी और काफ़ी अच्छी वोलेटिलिटी हुई, बाज़ार ऊपर नीचे काफ़ी हुए, लेकिन वोलेटिलिटी में सबका जो पर्पस था वो यही था कि इस रेंज के बीच में ऑप्शंस के प्रीमियम इंट्राडे में भी क्रिएट किए जाएं और बाद में उनको बीच में सेटल कर दिया जाए। तो देखिएगा बाजार को, निफ्टी को तो हालांकि ऊपर की साइड में सेटल किया गया है, लेकिन बैंक निफ्टी को बिल्कुल बीच में सेटल किया गया है। और ऑप्शंस जो है जनरली जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं वो बैंक निफ्टी के ऑप्शंस में ज़्यादा प्ले करते हैं।
अब यहाँ पर अगर हम बात करें कि निफ्टी कहाँ पर ठहरा है, तो देखिएगा निफ्टी जहाँ पे ठहरा हुआ है वहाँ पर एक चीज़ आपको समझनी है कि देखिएगा आज जो जोर और आजमाइश हुई है उसमें दोनों साइड का काम है। तो यानी कि अब बाज़ार को ही यहाँ पर, क्योंकि जो एक्सपायरी का पूरा महीने की एक्सपायरी थी उसका बोझ ख़त्म हो गया है, तो बाज़ार हमें ऐसा लगता है कि कल भी जो है बाज़ार हमारा भी थका हुआ होना चाहिए। थका हुआ मतलब कि कोई बहुत बड़ी मूवमेंट हमें ना लगे, क्योंकि आज thanks giving day की छुट्टी है, अमेरिका के बाज़ारों में वहाँ पे बाज़ार बंद है। इसके अलावा जो है कल भी जो फ्राइडे है तो उनका जो है आधा दिन ही जो है काम होना है, तो कल भी उनका ब्लैक फ्राइडे की जो है उनकी छुट्टी है, तो आधी छुट्टी है, मतलब हम ये कह सकते हैं कि हाफ डे है उनका। तो कुल मिलाकर यहाँ पर जो है अंतर्राष्ट्रीय बाज़ारों से संकेत थोड़े से कम मिलेंगे। और देखिएगा ये जो रेंज है, अगर हम इस रेंज की बात करें तो इस रेंज को देखिएगा, ये तीनों कैंडल्स देखिएगा यहीं पर जो है एक साथ जुड़ के हुई हैं, तो इसको कंसोलिडेशन भी आप बोल सकते हैं। तो अब यहाँ पर ध्यान रखना है कि अगर ऊपर की तरफ अगर निफ्टी जाता है क्यों तो सत्रह छः सौ के ऊपर तेज़ी करनी है, और अगर बाजार दोबारा से नीचे आए तो सत्रह दो सौ से सत्रह छः सौ, और ये रेंज शायद अब एक दो तीन दिन काम करनी चाहिए। तो कल का मूव देखते हैं किस साइड होता है। तो जिनके भी, जिन्होंने भी एक्स्ट्रा माल खरीद लिया था, जिन्होंने भी एक्स्ट्रा माल बेच दिया था, क्योंकि देखिएगा एक्सपायरी में क्या होता है अपनी पोजीशन को बचाने के लिए या तो आप एक्स्ट्रा माल खरीदते हैं, अगर आप तेज़ी है तो आपको तेज़ी बरकरार रखनी है अपनी ऑप्शंस के लिए या अपने फ्यूचर्स को बचाने के लिए, तो आप क्या करोगे, हर हालत में जो है शेयर्स खरीदोगे और पोजीशंस को बचाओगे। और अगर आपने मंदी कर रखी है तो आप ऊपर से शेयर्स फेंकोगे। तो इसीलिए जो है लास्ट के दिनों में वोलेटिलिटी रहती है। अब जो एक्सपायरी से अगला दिन है और जब एक म्यूटेड सी एक्सपायरी होती है तो अब देखिएगा दोनों साइड्स के प्लेयर हैं। कुछ लोगों ने शेयर्स में बहुत एक्स्ट्रा माल खरीदा होगा जिससे कि इंडेक्स को मैनेज किया जा सके, कि वो वास्तव में उस शेयर्स को खरीदना नहीं चाह रहा था लेकिन अपनी ऑप्शंस को सेटल करने के लिए उनको खरीदना पड़ा या इंडेक्स को सेटल करने के लिए। इसी तरीके से बेचने वालों ने भी उन शेयर्स को बेचा होगा जो उनके पास जनरली ज़्यादा मात्रा में होते हैं लेकिन उनकी मात्रा कम होगी होगी, तो वो अपने पोर्टफोलियो को फिर दोबारा से अपनी अगली स्ट्रेटेजी के हिसाब से देखिए खरीदते बेचते हैं। तो इसलिए कल का जो दिन है वो हमें लगता है कि लोग अपना जो भी शेयर्स खरीदने बेचने हैं, बेचने वाले खरीदने वाले अपने जो पोर्टफोलियो उसको एडजस्ट करेंगे, जिससे कि और फिर अगले महीने की जो स्ट्रेटेजी है उसके अकॉर्डिंगली ट्रेड होने शुरू होंगे। तो कल कोई जो है हमें लगता है कि एक रेंज के अंदर जो है बाज़ार रहना चाहिए, कोई बड़े मूव की हम उम्मीद नहीं कर रहे हैं क्योंकि ट्रेंड भी नहीं मिलेगा बाहर से। दूसरी बात क्या है कि अब यूएस के अंदर जो है क्रिसमस तक आप देखेंगे तो छुट्टियों का सीज़न चलने वाला है। यूएस के जो इन्वेस्टर्स हैं वो भी जनरली छुट्टी पे चले जाते हैं इन दौरान, तो वहाँ से भी जो है वॉल्यूम्स थोड़े से कम होते हैं। तो हो सकता है कि इंडियन ट्रेडर या एच एन आई इन्वेस्टर कुछ कमाल करें, लेकिन वो भी जो है ज़्यादा इसलिए नहीं करेंगे कि अगर उनकी छुट्टी के दिन में बाज़ार को बहुत ऊपर कर दिया नीचे कर दिया तो एफ जो ट्रेडर्स हैं इन्वेस्टर्स हैं जो अभी एक्टिव नहीं है और वो जब दस दिन, पाँच, पंद्रह दिन बाद दोबारा आएँगे तो उनको पका पकाया जो है सामान मिल जाएगा। अगर ओवर सोल्ड होगा तो बाज़ार को खींच देंगे और अगर ओवरबोट होगा तो ऊपर से गिरा देंगे। तो इस स्थिति से, ऐसी स्थिति में भी जो एच एन आई इन्वेस्टर्स हैं वो भी जनरली बड़ा गेम नहीं प्ले करना चाहते हैं, तो वो भी कहते हैं कि जितना वॉल्यूम उसी के साथ प्ले किया जाए। लेकिन small cap mid cap shares में जनरली एक रुझान जो है अच्छा रहने वाला है, दोनों साइड के जो मूव्स हैं, और क्योंकि फिर जनवरी में रिजल्ट आने हैं इस क्वार्टर के, तो कुल मिलाकर जो शेयर्स ज़्यादा चल गए हैं वो थोड़ा सा नीचे आ जाएंगे, जो कम चले हैं वो उनको थोड़ा सा एडजस्ट किया जाएगा। तो ये सिलसिला अभी देखिएगा, हालांकि अभी तो पाँच दस दिन से अगर आप देखेंगे तो इसी तरीके का सिलसिला चल रहा है। और आज का देखिएगा सितारा था रिलायंस, तो रिलायंस ने कुल अकेले 111 रनों की पारी खेली और उसके बाद इन्फोसिस देखिएगा हाँ, बीस पॉइंट्स का कंट्रीब्यूशन करता हुआ नजर आया, क्योंकि बाकी जगह पर जो है एफ I eyes के जो शेयर्स हैं, एफ I eyes के शेयर्स के अंदर दबाव बना रखा था एफ I eyes ने, तो उनके शेयर्स को आप ज़्यादा उठा नहीं पाए। आप देखिएगा H D F C bank को भी बहुत मशक्क़त के बाद भी, कल बहुत मशक्क़त हुई थी, उसके बाद भी जो है आज H D F C bank ऊपरी लेवल तक गया, लेकिन वहाँ पे सेटल नहीं हो पाया, वहाँ से सेलिंग प्रेशर आ गया। उसके बाद जो एफ I के फेवरेट स्टॉक है I C I C bank, Bajaj finance, H D F C limited, वहाँ सब कमजोरी थी। तो यहाँ पर अगर हम देखें कि एडवांस डिक्लाइन रेशियो, एक बार तो देखिए जब बाजार ऊपर से नीचे आया था तो डिक्लाइन वाले तो बढ़ गए थे, लेकिन फिर जो है उसे एक जो है बास्केट सेलिंग आप मान सकते हैं, उसके बाद जो है बाजार फिर एडजस्ट होते हुए नजर आए। कुल मिलाकर रिलायंस इंडस्ट्री अच्छा परसेंट की तेजी करता हुआ नजर आया। रिलायंस का वॉल्यूम भी अच्छा था और डिवीज लैब देखिएगा दो परसेंट की तेजी, आईटीसी में वन पॉइंट फाइव एट की तेजी, और जो लोग हमेशा आईटीसी को दो सौ दो सौ रुपये चिल्लाते थे, अब आई आईटीसी दो सौ इकतीस पे आ गया है। अब यहाँ पे एक बेस बना रहा है, दो सौ बीस के ऊपर काम कर रहा है। Infosys one point five six, Tech Mahindra, Tata consumer products, इनमें तेजी थी, यानी कि IT space सही कर रहा था। अब क्रूड ऑयल फिर देखिएगा ब्रेंट क्रूड अस्सी डॉलर से ऊपर आ गया है, तो इंडियन ऑयल में कमजोरी थी, फिर ऑटोमोबाइल्स में तेल की ज़रूरत है तो मारुति सुजुकी में कमजोरी थी, हीरो होंडा में कमजोरी थी, उसके बाद ब्रिटेनिया में कमजोरी थी आज, और भारत पेट्रोलियम ऑयल से सीधा सीधा रिलेशन है उसमें कमजोरी थी, और फाइनेंस में मैंने बोला बजाज फाइनेंस देखिएगा उन जो एफ आईज़ के जो सौदे हैं उसके अकॉर्डिंगली से देखें तो इसके अंदर भी कमजोरी थी। निफ्टी बैंक देखिएगा आज ऊपर तक गया थ्री सेवन फाइव सेवन, और ये पहली रेजिस्टेंस है। हम मैं तो उम्मीद कर रहा था कि सैंतीस हज़ार सात सौ आठ सौ तक भी जाए एक बार, तो वहाँ से सेलिंग जो है ज़्यादा अच्छी आती है, लेकिन वहाँ तक गए नहीं, क्योंकि जो लोग के पोजीशंस बनी होती है तो उनको काटने का अच्छा मौका मिल जाता है वहाँ पे। और बाज़ार नीचे भी देखिएगा थ्री सेवन वन वन एट के अंदर गए, तो हालांकि आज जो वोलेटिलिटी थी वो निफ्टी बैंक से ज़्यादा निफ्टी के अंदर थी। तो निफ्टी के अंदर आज जो रेंज है वो थोड़ी सीमित रही, और जनरली ऐसा लग रहा था कि ऑप्शन सैंतीस हज़ार और सैंतीस पाँच सौ दोनों ऑप्शंस को बीच में सेटल कर दिया गया।
अब यहाँ पर अगर चार्ट की बात करें तो देखिएगा चार्ट यहाँ पर भी सिमिलरली है कि ये जो पैटर्न था डिस्ट्रीब्यूशन के जैसे निफ्टी में था उसी के ऊपर टॉप पे ही जो है रेजिस्टेंस से बंद हुए हैं। तो सैंतीस चार सौ, सैंतीस पाँच सौ के आसपास की जो पहली है और दूसरी सैंतीस सात सौ, सैंतीस आठ सौ की, ये देखिएगा ये रेंज यहाँ पे बहुत काम हुआ था, तो उसमें कल गया भी था बाजार, वहाँ से वापस आ गया। तो अब देखते हैं कि ऊपरी वाली रेंज में घुसता है या नीचे वाली रेंज में। तो एक क्रूशियल लेवल है, मिड पॉइंट के ऊपर है बाजार, तो कल जो है देखेंगे कि किधर काम करता है। बट मुझे ऐसा लगता है कि कल भी शायद बाजार थकाता हुआ आपको नजर आए। कोटक महिंद्रा बैंक देखिएगा दो हज़ार के ऊपर आ गया आज, फिर वन सिक्सटी थ्री पॉइंट और H D F C bank one fifty two points. इन्होंने दोनों ने जो है बैंक निफ्टी को गिराने से बचाया। आज देखिएगा आईसीआईसीआई बैंक ने अकेले दो सौ रनों की नेगेटिव पारी खेली, एस बी आई अस्सी पॉइंट, एक्सिस देखिए छः सौ अस्सी पे ही बंद हुआ है। तो ये हालांकि एक अच्छी सपोर्ट जो है लग रही है, तो हो सकता है कि एक्सिस बैंक ओवर सोल्ड है, H D F C bank over sold है, आई सी आई सी में भी देखिएगा दस परसेंट का सर्किट रिजल्ट के बाद लगा था, उसके बाद वहीं पर आ गया जहाँ से चला था। तो कुल मिलाकर ऐसा हो सकता है कि कल कोटक महिंद्रा बैंक अब थोड़ा सांस लेता हुआ नजर आया। ये ओवर सोल्ड शेयर्स हैं, इनमें कुछ पुल बैक आए, बट कोई देखिए कोई श्योरिटी नहीं है अभी, क्योंकि ऊपर से अगर सेलिंग हुई है और एफ आईज अभी तक तो कोई इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे हैं, आज भी उनका कोई इंटरेस्ट नहीं था, तो ये नहीं कहा जा सकता कि अभी जो है एक ही दम जो है बाइंग या सेलिंग लौट जाएगी। तो हालांकि सेलिंग तो वो काफ़ी कर चुके हैं, तो शायद वो भी थोड़ा सा आराम करें। तो इसलिए मुझे लगता है कि एक रेंज में ही बाज़ार रहना चाहिए। तो बहुत बड़ी उठापटक शायद अभी ना हो और अपने सौदे जो है पहले सेटल किए जाएं किसी भी साइड के। और देखिएगा आज की डेट में सौ डेढ़ सौ पॉइंट निफ्टी का चलना या ना चलना, ये तो एक रेंज है, नॉर्मल रेंज है। मैं कहने का मतलब है मेरा कि तीन सौ चार सौ पॉइंट निफ्टी के अंदर और सात सौ आठ सौ पॉइंट या हज़ार पॉइंट बैंक निफ्टी के अंदर, ऐसी मूवमेंट्स जो है हम कम समझ रहे कल। एक सीमित दायरे के अंदर जो है बाजार शायद रह, रहना चाहिए। एफ आईज ने देखिएगा आज भी माल बेच डाला तेईस सौ करोड़ का। और कल तो देखिएगा इसने ना प्रेशर बनाया था जो है बाईस तारीख से, बाईस तेईस चौबीस पच्चीस, और इससे पहले भी देखिएगा फ्राइडे को भी जो है, सॉरी थर्सडे था पिछला, three nine three zero crore की सेल लगातार फाइव टाइम्स इन रो लगातार कैश मार्केट में सेलिंग की। और ये देखिएगा फाइव टाइम्स इनकी बाइंग है लगातार पांच बार। और मैं ये सेलिंग तो देखिएगा पीछे भी है, लेकिन मैं यहाँ पे सेलिंग इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये सारी सेलिंग दो हज़ार करोड़ से ऊपर की है। तो इतना माल इन्होंने बेचा है, और उस माल को क्यों बेचा, या तो ये हो सकता है कि इनके इंडेक्स में शॉर्ट से, देखिए इंडेक्स में इन्होंने खरीदारी की है यानी कि हेजिंग। और देखिएगा जो इन्होंने इन पाँच दिनों में स्टॉक के फ्यूचर्स खरीदे हैं, यानी कि जब इन्होंने माल बेचा ऊपर से तो इनके जो स्टॉक्स के फ्यूचर्स थे वो इन्होंने खरीदे। इसका मतलब है कि जो स्टॉक में इन्होंने शॉर्ट्स पोजीशन बना रखी थी शायद उनको कवर करने के लिए लगातार पाँच दिन से लगे हुए थे। तो कल इनकी तरफ से भी एक न्यूट्रल ट्रेड आना चाहिए। देखते हैं कि कल किस तरीके की पोजीशंस होती है। पुट कॉल रेशियोज देखिएगा, निफ्टी की तो न्यूट्रल हो गई आज इनकी, और बैंक निफ्टी में भी थोड़ी सी गुंजाइश है कि शायद एक बार ऊपर का अटेम्प्ट मारे और फिर वहाँ पे देखेंगे कि सेलिंग आती है या उसका फॉलो बाइंग आती है।
ऑप्शन चेन के अंदर अभी कोई डेटा है नहीं ज़्यादा, क्योंकि अभी देखिएगा फर्स्ट डे कल होगा अगले वीक का, महीने का भी, तो कुल मिलाकर अभी ऑप्शंस में ज़्यादा कुछ है नहीं, लेकिन फिर भी क्योंकि अगले हफ्ते में पोजीशंस थी तो सत्रह हज़ार पाँच सौ में अट्ठारह हज़ार कॉन्ट्रैक्ट लिखे गए कॉल के अंदर, तो वहीं पुट में तेईस हज़ार छः सौ उनहत्तर, तो इसका मतलब सत्रह हज़ार पाँच सौ ये एक बेस है, इसी के आसपास जो है से कल पारी की शुरुआत होनी चाहिए। सत्रह पाँच सौ मतलब जहाँ पे टॉस होगा वो सत्रह पाँच सौ है। इसी तरीके से बैंक निफ्टी में भी देखें तो देखिएगा सैंतीस पाँच सौ में तेईस हज़ार ऑप्शंस की कॉल राइटिंग हुई है, लेकिन पुट राइटिंग नहीं हुई, तो इसका मतलब सैंतीस पाँच सौ के नीचे शायद कल बाजार जा सकता है। और ये पंद्रह हज़ार कॉन्ट्रैक्ट जो हैं सैंतीस हज़ार पर लिखे गए हैं, तो सैंतीस हज़ार से सैंतीस पाँच सौ का दायरा हमें लगता है छोटी अवधि में अगर छोटा रेंज देखें तो सैंतीस हज़ार सैंतीस पाँच सौ मुझे छोटी की उम्मीद है। और बड़ी रेंज में अगर आप जाएंगे तो फिर देखिएगा छत्तीस पाँच सौ से लेके और कुल मिलाकर ये सैंतीस आठ सौ सैंतीस नौ सौ तक की रेंज बनती है। सैंतीस नौ सौ सैंतीस आठ सौ एक रेजिस्टेंस है, लेकिन अभी ओपन इंटरेस्ट है नहीं वहाँ पे ज़्यादा। तो ये एनालिसिस आपको कैसा लगा जरूर से जरूर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you very much.